इस वक्त हम खड़े हुए हैं गौल्डन बीर्ट्स फैसन स्टूडियो पर और आपको बता दें कि ब्लो अवद बैंकिट हौल के पास में ये संजब पैलेस में मौुझूद है आपको बता दें कि गौल्डन बीर्ट्स की ओनर सेलपी नंदर Мलोट्र मेरे साथ में मौझूद है आपका स्वागत है सबसे पहले नमस्ते मैं जानना चाहूँगा कि किस तरह का क्योंकि त्योहारों का सीजन है दिपावली आ चुकी है करवाचोत निकल के गई है तो ग्राकों के लिए किस तरह का फैशन का कलेक्शन आपके पास समय मौझूद है नमस्ते और सभी मेरे कास्टमर्स को सभी शेहरवासियों को सबसे पहले मैं दिवाली की शुपकामनाई देना चाहूंगी और मेरी तरफ से और समस्त गोल्डन परिवार की तरफ से हैपी दिवाली दिवाली की धेर सारी शुपकामना है आप सभी को और जैसे कि आप सभी जानते हैं अभी अभी करवा चौत होके गया है और अब दिवाली की त्यारी तो इस समय हम जितना केलेक्शन बना रहे हैं वो ज़्यादा तर इंडो वेस्टन और ट्रडिशनल वेर है जिसमें की ब्लिंक और सारा जैजी वर्क जादा चल रहा है क्योंकि अब विंटर्स आ रहे हैं और शाइनिंग मटीरियल जो है वेल्विट्स हैं ब्रॉकेट्स हैं वो जादा इन होंगे और लेंगे हो गए गरारे हो गए शरारे हो गए जिसमें कि वो आउटपिट्स जो कि आपको बहुती खुपसूरत नजार आते हैं बहुती चमक धमक वले नजार आते हैं जैसे कि दिवाली खुद में एक दीपो का तोहार जगमार का तोहार तो गोल्डन बीज ये कोशिश करता है कि इसमें जो परीधान है आपके वो भी उतने ही खुपसूरत और जगमगाते हुए हूँ मैं जाना चाहूंगा आपके पास जो कलेक्शन है वो आप ग्राकों को दिखाएए ग्राक भी देखना चाहते हैं क्या कुछ नया आपके पास है ने ने मैं बिलकुल आपको दिखाऊंगी जैसे की अभी हम लोग ये कलियों वाले लहंगे बन रहे हैं जो कि अब नेट और उसके साथ वेलवेट के फ्यूजन में बनेंगे उसके बाद हम ये सारा सीक्वेंस वर्क लेके चल रहे हैं इसमें भी जो लाइनिंग आएंगी वो साथन या वेलवेट की ही आएंगी जिससे की आप जो आने वाला मौसम है उसमें खुबसूरत भी लगें और ठंड से भी बचें इसके बाद आप देखिए ये बहुत ही खुबसूरत फाब्रिक है जिसमें कट दाने का काम है पूरा और क्यूंकि जो पूरा डिसेंबर आएगा जानवरी आएगा या नियूरी वागे आ रही है तो उसके लिए हम थोड़ा सा शाइनिंग माटीरियल लेके चलेंगे समय मेरे साथ में जैसे कि सिल्पी नंदा जी है आपको दादें कि दीप कत्योहार है दीपावली और दीप यहां जलाके रखें आपने और ग्राकों को एक बहतर कलेक्शन इस समय जो गुल्डन बीड्स स्टूडियो है वो देने जा रहा है आपसे जानना चाहूंगा ग्राकों के लिए और कुछ क्या कहना चाहेंगे जिससे कि एक बहतर उनको एक अच्छा कलेक्शन मिल सके मैं अपने कस्टमर्स के लिए हमेशा यह कहूँगी कि इन तीन सालों में उन्होंने मुझे बेहत प्यार दिया है मेरे काम को सरहा है रिस्पेक्ट दी है पूरी और जिससे की हर दिन मैं मोटिवेट होती हूँ जब वो कहीं खड़े होते हैं मेरे द्वारा डिजाइन किये गए परिधानों को पहन के तो अकर्शन होता है और उन्हें तारीफे मिलती है और उनकी इस तारीफ से जो मुझे मोटिवेशन मिलता है वो हर दिन मुझे और बहतर हार्ड वर्क और अच्छा कारे करने के लिए प्रोचाहित करता है और मैं चाहूंगी कि इसी तरह हर दिन कुछ नया क्रियेट कर सकें अपने कस्टमर्स को इसी तरीके से सटेस्फाय कर सकें और जैसा वो चाहते हैं जिसको कहते हैं स्केच मी अप आज के टाइम में तो जो कस्टमर्स जैसी परस्नालिटी के साथ हमारे सके पास हैं हम उसी हिसाब से उनके व्यक्तित्व को देखके उनकेले डिजाइन करते हैं तमाम परिधान यहां आप देख रहे हैं किस तरीके से नए-दय कलेक्शन यहां हैं और । गोल्डन बीर्ट्स एक भरोसा बन चुका है गढ़ाकों का तमाम यहां गढ़ाक जब आ पूरा ने कही है दीपोत सब का त्योहार दीपावली है और इसके बाद शादियों का भी एक पूरा सिलसला चलेगा आप गोल्डन बीट्स आईए और कही नए कलेक्शन अपनी लिए कही नगे उन्होंने कहा है मैसेज दिया है कि लीजिए तमाम तरह के जिस तरीके से शहर आ अपने कलेक्शन मन चाहे कलेक्शन यहां से ले सकेगा कैमरेक पिचारेन बगेल मैं करतार सिंग बगेल आर्थ न्यूज